So hello friends and welcome to another video 7 photography apps video में जब मैंने आपसे पूछा था कि You want to know कि मैं Crousal अपने कैसे बनाता हूं Photoshop में तो काफी लोगों ने मुझे पूछा कि काफी लोगों ने मुझे बोला कि They want to see the video कि मैं कैसे बनाता हूं As well as they want a PhD जैसे मैं बनाता हूं तो वो बना सके So this video में मैं आपको बताऊंगा मैं आपको PhD भी दूँगा Different like vertical if you want to post or if you want to horizontal So मैं आपको दोनों का एक template दे दूँगा And मैं आपको यह भी बताऊंगा इस video में कि आप कैसे अपनी photographs को उसके अंदर compose कर सकते हैं तो उससे पहले हम कुछ key points की बात करते हैं कि किस तरह की photograph आप उस पूरे slide के अंदर डाल सकते हैं या crouchal के अंदर डाल सकते हैं So let's start with the very first key point So select at least minimum 5 photograph आपका जो crouchal बना चाहिए नहीं जो आप story बना रहे हो आपने it's like a story आप किसी जगा के बारे में एक story बता रहे हो आप किसी जगा को document कर रहे हो तो आप एक या दो photograph में उस पूरी जगा को नहीं दिखा सकते हैं So minimum आप 5 photograph रखिए 5 के बाद आप 10 तो आपके पास maximum है ही है Now the second key point is कि जो आपकी story है ना वो starting से middle से end तक जानी चाहिए ऐसा नहीं हो आपने सिर्फ starting starting का Let's suppose मैं ताज mail गया तो मैं ताज mail के अंदर मैंने जो 10 की 10 photograph वो starting के डाल दी है बिलकुल mid मैं मैंने क्या shoot किया या बहार आते वक मैंने क्या देखा और मैंने कुछ shoot नहीं किया मैंने जब अंदर गुसा ताज मैंने अंदर entry वाले gate page ही मैंने उसकी 10 की 10 photograph निकाल दी तो वो ना इतना जादा लोगों को appeal नहीं करेगी वो दिखा सकते हैं अब भीच में कहां रुकिए आप वो दिखा सकते हैं middle वाला part होगा फिर आपका holy वाला mathura होगा फिर जब आप वापिस आ रहे हैं या आपने खुद का एक portrait लिया आपने holy से पहले का portrait लिया जिसमें बिलकुल clean है लास में आपने एक पूरे लियर जिसमें अपके पे । पे फेस्टिवल के की पूरी इस बंदे इस जगह पर पे उप्पध कर पाएं या फिर वो जो प्लान पारन प्लान कर रहे हैं। उनको थादा हो जाएगा कि एक्छी होता क्या है छोटा क्या है फेस्टिवल में। Now, the next point is, कि कई बार हम vertical shoot करते हैं, कई बार हम horizontal shoot करते हैं, कई shots हमारे square में होते हैं, so this is the best way, कि जिससे आप सारी-सारी photograph को एक साथ डाल सकते हो, अगर आपने मेरे crosswords देखे होंगे, तो उसमें vertical shots भी है, कुछ उसमें horizontal भी है, so it's a mix of everything. Now, the next point is very important, जरूरी नहीं है कि आपके पास सारे-सारे आप 10 shot डाले हो, 10-10 एकदब masterpiece हो, ऐसा जरूरी नहीं है कि 10-10 आपके masterpiece हो, what I would suggest कि आपके जो सबसे पहला और 2nd shot है, like 1st and 2nd slide, वो सबसे best होनी चाहिए, आपकी cover होना आपका, वो हमेशा आपका सबसे solid होना चाहिए, ताक आपकने के लिए आपका सबसे best shot जो होना आपके उस जगह का या कोई भी हो, आप वहाँ वो उपर डालिए, उसके पास second shot भी I would suggest कि आपका second best shot होना बो डालिए, ताकि जब बंदा आपके पहले shot से second shot पहाना तो उसको एक sequence मिले, एक अच्छे shot का sequence मिले, जैसे मैंने previous point में मैं बोला कि click everything आपके खुद के portrait, food भी है तो ऐसे variety of shots आप रखिए आप जरूर नहीं कि आप अगर, let's suppose मैं ताज मेल जा रहा हूं तो सिफ ताज मेल, ताज मेल, ताज मेल के shot ही लिखा रहा हूं उसमें, ताज मेल का जो garden है, तो वहाँ का फूल का एक shot ले सकता हूं, macro shot ल लोगों को maybe appeal ना करें, लेकिल आपके जब आप krausel के अंदर, जब आव ऐसे shots को इन krausel के उपर डाल रहे हैं, let's suppose just assume, just imagine, के आपने पहला दूसरा shot डाला, ताज मेल को बहुत ही classic सा shot डाला, तीसरे shot में आपने डाल दिया जो artwork जो उसके उपर हो रहा है, ताज मेल के उपर लोगों को जो normal shots भी है आपके बहुत ही solid shots बन जाएंगे उस krausel के अंदर, let's suppose अगर आप बनारस गए है या चानी चौक गए है तो चानी चौक में अगर आपको कुछ food मिलता है जो वहां का बहुत famous है तो आप उस food का shot उसके अंदर जाल सकते हैं और उसके साथ लिख सकते कि famous food you can try in Chani Chowka you can try in the Banaras और anywhere जहां पर भी आप जा रहे हैं महां के food के shot आप एक यदो जो आपके famous shots आप डाल सकते हैं that's how आपके जो normal shots भी है वह आपके सबसे solid shots उसमें बन जाएंगी क्योंकि वह एक story बंदे को बता रहे हैं कि अगर मैं बनारस जार हूं तो मुझे महां क्या खाने को मिल रहा है तो जो normal shot था जो मैं नहीं डाल सकता था food का अकेले वह एक बहुत ही solid shot बन गया मेरा क्राउजल की वज़े से तो depends on you totally depends on you कि आप चाहते हैं text add करना या नहीं चाहते हैं अगर आप text add कर रहे हैं तो I would suggest कि आप 13 या 14 font से नीचे बिल्कूल भी मत जाईए क्योंकि 13-14 font से नीचे text size होता है आपका अगर उससा आप नीचे आएंगे ना तो वह mobile में क्योंकि mostly लोग मोबाइल के अंदर पढ़ रहे हैं तो वह ना पढ़ नहीं पाएंगे text बहुत छोटा हो जाएगा तो 13-14 रखिए जो आपका main paragraph है जो आपकी headlines है let's suppose मैं Spity जा रहा हूं तो मैंने उपर लिखा Spity तो वह Spity जो मैंने लिखा है वह लिखूंगा मैं 24 या 20 text size पर क्योंकि और bold करके क्योंकि वह मेरा main headline है उसके बाल about Spity जो मैं उसके नीचे लिख रहा हूं वह मैं 13-14 के text size पर लिख सकता हूं and regular font के अंदर not in board तो क्या है कि एतना balance बन जाएगा और लोगों को वह काफी अच्छा लगेगा भी और लोगों के पढ़ने में भी आएगा अगर वह छोटी mobile के अंदर भी देखेंगे तो now these are the main highlight key points जो थे जो आपको ध्यान में रखने हैं जब भी आप krause बना रहे हैं अब चलते हैं directly photoshop पे और मैं आपको अपना धंकर लेक का जो मैंने इस वीडियो के अंदर i card on करके रखिए तो पहले जो password आएंगे let's suppose सबसे पहले आया एक और दो तो वह आपको होगा आपका एक और दो और उसके बाद एक और password दिखेगा which is 3 & 4 तो आपका full password हो गया 1 2 3 4 so that's how you can unlock the Vingrar file so as you see मैंने photoshop खोल रहा और यहां पर आपको दो दिखेंगे एक दिखेगा 10 photos horizontal slide 6-4 और आपका vertical अगर आपको डालना है तो आपको यह वाला डाउनलोड कर सकते हैं which is 10 photos vertical slide तो मैं आपको horizontal वाले का बताता हूं in same format आपको vertical का भी follow होगा आप उसको same procedure आप follow गा सकते हैं तो चलिए सबसे पहले खोलते हैं 10 photos horizontal so as you see कि मैंने पहले से धंकर अपना धंकर लेक वाला जो है मैंने photograph इसमें select कर रखी है तो मैं आपको zoom in करके दिखाता हूं यहां पर तो आप देखेंगे यहां पर मेरी सारी धंकर लेक की photograph जो मैंने select करी थी वो सारी की सारी य नाचवां छटा साथवां आठवां नौवां दसवां ऐसे दस boxes इसके अंदर बने वें so that means कि यह आपके 10 frames है यह 10 slides है और इस तरीके से आप उनको compose कर सकते हैं अपने अगर आप देखें तो मेरा जो नौवां और 10th frame के अंदर अगर आप देखें तो मेरी एक photograph आगे के तर इस boxes को आप मान के चलेगे these are your boxes, main boxes, main slide तो चलिए मैं दुवारा से rearrange करके कुछ photograph आपको दिखाता हूं तापकि आपको idea हो जाए कि आपको किस तरीके से अपनी photograph को उसके अंदर arrange करना है तो जब आप सबसे पहले PSD खोलेंगे तो आपको PSD में ऐसे करके एक grey card का grey shade का card मिले आप दिखेंगे black से वह grey की तरफ होता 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 डारेक बाइट पर जा रहा है तो अगर मैं अपने folder के अंदर जाओंगा तो यहां पर आपको सारी different photograph दिख रही है अब मैं इसमें से सबसे best वाली जो मेरे को लग रही है जो सबसे पहले लोगों को appeal करेगी ना मैं वह चू बढ़ I think के इन तीनों में से जो सबसे अच्छा लग रहा है मेरे को वह लग रहा है मेरे को यह सार्ट रेल वाला शॉट मैं Milky Way भी चूज कर सकता हूं बढ़ Milky Way के सामने सार्ट रेल लुकिंग मुच बेटर तो I will select the start rail वाला पार्ट मैं start rail वाले फोड़ेफ को open करूंग अ दबाऊंगा तो मेरे आप देखेंगे यहां पर मेरे को एक बार मिल गया है जिसके थू मैं अपनी फोरेफ को अरेंज कर सकता हूं अलब There is a shift दबा के policies खोटा करेंगे ताकि वह उसी रीजों में छोटी हो जिस रेशो में देखेंगे कैसे बीन सकते हैं अगर the कलती कर दें Escape दबा दें या Ctrl-Z दबाएं अब आपको तब तक छोटा करना जब तक कि वह एंड तक नहीं पहुंच जायती बॉक्स के जब एंड पर पहुंच ही एंड से थोड़ा रखिए और यहां पर दबा दें एंड और उसके बाद Ctrl-Plus दबाईए और आपका जो फ्रेम है वह बड़ा हो जाएगा जूम-इन हो जाएगा और अब जूम-इन के बाद अब अपनी फोरेफ को अरेंज करिए इस बॉक्स के अंदर केरफुली ताकि आपके कॉर्णर में कोई भी ब्लैक पार ना रहे है तो नाओ आइविल गो विदर ड्रोन शॉट अगें Ctrl-A for Select All Ctrl-C for copy और मैं इसको यहां पे paste कर दूंगा Ctrl-V अब मैंने अगर आपको ढंकर लेक के बारे में बताया तो ढंकर लेक में आप देखेंगे कि यहां पे जो बंदा मेरे साथ गया था जो मेरा समान उठाके ले जा रहा था जो टेंटमेंट उठाके ले जा रहा था उसके भी पे लिए जारा लेक करना है तो यहां पर मैं टेक्स की बात करूं तो मैं पहले यहां पे Polaris की जगा पे मैं धंकर लेक डालने वाला था तो मैं चाहरा था कि धंकर लेक का एक चोटा था दिस्क्रिप्शन हो आपने यहां पे देखा है कि अब आउट धंकर लेक जो है and second shot क्योंकि जो मेरा ड्रोन वाला शॉट था उसके अंदर मेरे पास कोई टेक्स नहीं था लिखने के लिए तो मैंने वहाँ पर ढंकर लेकर डाल दिया तो that's how you can actually find a perfect text for your four-year अगर आप तीसरे पर देखें तो यहां पर हमारे camps हैं अगर आप देखें न तो यह रहा मेरा camp इसको अगर लोग करेंगे लेक के साथ जो लोग है वो इसकी जो लेंथ है उसका idea बना सकते हैं कि यार camp इतना चोड़ा दिख रहा और कितनी बड़ी है तो इस तरीके से उनका idea हो जाएगा क्योंकि लोगों को नहीं पता चल पाता कि यहां पर मेरा camp है इसलिए मैंने हलका साथ text लिख दिया वहां पर आक हैं तो इस थरीके से आपना text को चूश कर सकते हैं और text भी लोगों का इंट्रेस्ट आएगा अगर मैं दिल्ली के बारें बता रहा हूं और मैं लिख दू के देली इस capital of इंडिया आप कुछ और आपने पूरा बना लिया फिर आप ctrl shift s दबाईए या save as करिये और इस photo को as a jpeg आप पहले save कर लीजिए क्योंकि I don't want के आप कुछ गलती करें उसमें बाद में crop drop कर दें उसको और बाद में आपकी जो आपने इतिसारी मेहनत करी है वो आपकी waste है फिर आप उस jpeg file को खोलिए और आप देखेंगे कि jpeg file में भी आपको aqua color की lines देख रही है अब मैं दबाऊंगा c या फिर आप आप जा सकते हैं यह crop वाले tool पे और आपको यह box देख जाएगा अब बिल्कुल end से right वाले part से आप शुरू करिए क्योंकि आपका सबसे पह box है न वो aqua line को पकड़ लेगा अब देखिए एकडम aqua के पास आते ही इसने aqua के एकडम पकड़ लिया और आपको यहाँ पे छोड़ देना है देन प्रेस एंटर और इस file को आप सेफ कर लीजिए ctrl shift s दबाके या save as करके धंकर 001 so this is your first four gap जो आपकी सबसे पहली slide थी आप दबाईए ctrl alt z undo करने के लिए आप अपने left वाले box को पकड़िए और इसको लाइए second line के पास और end वाले right side वाले box को पकड़िए और इसको लाइए second box के पास तो यह हो गया अब आपका second box प्रेस एंटर save as धंकर 002 तो इस तरीके से आप अपनी files को crop कर सकते हैं और उनको as a different different slides save कर सकते हैं number one number two number three तो यह आपकी access sequence पर आजेगी फिर आप इसको अपने mobile में transfer कर दिए और आप post कर दीजिए instagram पे slide mode के साथ so video थोड़ी लंबी हो गई but obviously एक बार आपको समझ आ गया किस तरीके से crouches choose किये जाते हैं किस तरीके से मैं choose करता हूं किस तरीके से text choose किये जाते हैं तो आप easily crouches को create कर सकते हैं I hope आपको यह video पसंद आई हो और आपके लिए यह video useful हो अगर आपको तब भी कुछ confusion है तो आप नीचे comment box में डाल सकते हैं and I will try to clear your all doubts don't forget to tag me अगर आप कुछ creative krausals इस video को देखके बनाते हैं I would love to see your stories through the creative krausals I will see you in the next video till then keep learning keep shooting keep sharing stay at home and be safe